अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा चौदह जुलाई को शुक्रवार के दिन देश के तीसरे मून मिशन चंद्रयान की लॉन्चिंग की गई है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन मिशन मून के तहत श्रीहरिकोटा से ये लॉन्च किया गया है। अगर आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप लोग किसी स्टेट पी सी एस की तैयारी कर रहे हैं, वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो आने वाले समय में आपके एग्जाम में इस टॉपिक से हर हाल में क्वेश्चंस पूछा जाएगा। यहाँ आप लोग अपने देश की जो अंतरिक्ष एजेंसी है उसके बारे में भी याद रखिएगा और चंद्रयान एक के बारे में, चंद्रयान दो के बारे में और चंद्रयान तीन के बारे में एक सामान्य जानकारी अपने पास हर हाल में रखिएगा। तो चलिए इसके बारे में आज हम लोग विस्तार से बात कर लेते हैं। अगर क्वेश्चंस पूछा जाएगा तो इस क्लास को देखने के बाद आप लोग उसका आंसर भी दे पाएंगे। सबसे पहले तो आप लोग याद रखिए कि हमारे देश की अंतरिक्ष एजेंसी कौन है? इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसे आप लोग हिंदी में क्या कहते हैं? भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, ISRO कहते हैं। और इसकी स्थापना पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर आप लोग बेंगलोर कर्नाटक में देखने को मिलेगा, ठीक है। और ये कहां से छोड़ा गया? श्रीहरिकोटा। कहां देखने को मिलता है? सतीश धवन है ना जो श्रीहरिकोटा में, ये आंध्र प्रदेश में आपको देखने को मिलेगा। और आंध्र प्रदेश भाषाई आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य है। इसकी अगर राजधानी की बात करें तो आप देखते हैं कि अमरावती इसकी राजधानी है। यहाँ विधानसभा में एक सौ पचहत्तर सीटें हैं, विधान परिषद भी है जिसमें अंठावन सीटें हैं, राज्यसभा में ग्यारह सीटें हैं, लोकसभा में पच्चीस सीटें हैं। एक लाख बासठ हजार नौ सौ सत्तर वर्ग किलोमीटर में आपका आंध्र प्रदेश फैला हुआ है। आंध्र प्रदेश से अलग करके ही तेलंगाना राज्य बनाया गया था दो हज़ार चौदह में, ये भी याद रखिएगा। ये आप देखिए उपकरण इसमें देखने को मिल रहे हैं आप लोगों को। तो चंद्रयान तीन भारत का तीसरा चंद्र मिशन और चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग का दूसरा प्रयास है। पहला प्रयास हम लोग असफल हो गए थे, सफल नहीं हो पाए थे। इस मिशन के अंतर्गत आप देखिए चंद्रयान तीन ने चौदह जुलाई दो हज़ार तेईस को दोपहर दो बज के तीस बजे श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से उड़ान भरी थी और इसमें एक स्वदेशी lander module L M, propulsion module P M और एक रोवर शामिल है, जिसका उद्देश्य अंतर्ग्रहीय मिशनों के लिए आवश्यक नई प्रौद्योगिकियों को विकसित एवं प्रदर्शित करना है। इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख लीजिए, इनके बारे में भी बता देते हैं ये होते क्या है, क्या ये होते क्या है। ये आप देखिए, सबसे पहले प्रोपल्सन मॉड्यूल क्या होता है।
ये आप देखिए ये आप देखिए प्रोपल्सन मॉड्यूल की बात करें तो चंद्रयान तीन लॉन्च के बाद ये धीरे धीरे धरती की कक्षा को छोड़कर चांद की ओर बढ़ेगा और प्रोपल्सन मॉड्यूल लैंडर की लैंडर और रोवर को चंद्रमा की कक्षा यानी कि ऑर्बिट में सौ किलोमीटर ऊपर छोड़ेगा और प्रोपल्सन मॉड्यूल चंद्रमा के ऑर्बिट में लैंडर और रोवर से कम्युनिकेशंस बनाए रखने के लिए चक्कर लगाता रहेगा। फिर आप देखते हैं कि लैंडर लैंडर मॉड्यूल और रोवर क्या होता है। लैंडर मॉड्यूल की बात करें तो इसके तहत सॉफ्ट लैंडिंग होने के बाद लैंडर से रोवर को चांद की दक्षिणी सतह पर उतारा जाएगा और ISRO ने चंद्रयान टू की तरह ही इस बार भी लैंडर का नाम विक्रम, रोवर का नाम प्रज्ञान रखा है। वहीं मिशन मून के तहत चंद्रयान तीन के तीसरे चरण की बात करें तो रोवर प्रज्ञान चांद की सतह पर उतरकर उसका वैज्ञानिक परीक्षण करेगा। क्या करेगा? वैज्ञानिक परीक्षण करेगा। ये भी आप लोग याद रखिएगा। ये आप लोग देख लीजिए, तीनों उपकरण आप लोगों को दिखाई दे रहे हैं। चंद्रयान तीन के मिशन की अगर हम लोग बात करें तो चंद्रमा की सतह पर सुरक्षित और सुगम लैंडिंग करना इसका उद्देश्य है। रोवर को चंद्रमा पर घूमते हुए प्रदर्शित करना भी इसका उद्देश्य है। यथास्थान वैज्ञानिक प्रयोगों का संचालन करना भी है। और कहा जा रहा है कि यहाँ आप देखिए बहुत सारे खनिज हैं, उसका भी हम लोग खोज कर पाएंगे। अगर हम लोग इसकी विशेषताओं की बात करें तो चंद्रयान तीन के lander Vikram, rover payload Pragyan Chandrayaan two mission के समान ही हैं और लैंडर पर वैज्ञानिक पेलोड का उद्देश्य चंद्रमा के पर्यावरण के विभिन्न पहलुओं का अध्ययन करना है और इन पेलोड में चंद्रमा पर आने वाले भूकंपों का अध्ययन, सतह के तापीय गुण, सतह के पास प्लाज्मा में बदलाव और पृथ्वी तथा चंद्रमा के बीच की दूरी को सटीक रूप से मापना शामिल है। चंद्रयान तीन के प्रणोदन मॉड्यूल में एक नया प्रयोग किया गया है जिसे spectro polari polarimetry of habitable planet earth कहा जाता है। और आप देखते हैं कि सेफ सेफ का लक्ष्य परावर्तित प्रकाश का विश्लेषण कर संभावित रहने योग्य छोटे ग्रह की खोज करना होता है। ये आप लोग देख लीजिए। चंद्रयान तीन में बदलाव और सुधार किया हुआ है। इसके लैंडिंग क्षेत्र का विस्तार किया गया है जो एक बड़े निर्दिष्ट निर्दिष्ट क्षेत्र के भीतर सुरक्षित रूप से उतरने की सुविधा देता है। लैंडर को अधिक ईंधन से लैस किया गया है ताकि आवश्यकता अनुसार लैंडिंग स्थल अथवा वैकल्पिक स्थानों तक लंबी दूरी तय की जा सके। चंद्रयान तीन में केवल दो सौर पैनल की तुलना में चंद्रयान तीन लैंडर में चार तरफ सौर पैनल लगाए गए हैं। और चंद्रयान टू ऑर्बिटर से आप देखिए प्राप्त उच्च रे, रेजुलेशन छवियों का उपयोग लैंडिंग स्थान निर्धारित करने के लिए किया गया जाता है और साथ ही स्थिरता तथा मजबूती बढ़ाने के लिए इसमें कुछ संशोधन भी किया गया है। लैंडर की गति की निरंतर निगरानी करने और आवश्यक सुधार के लिए चंद्रयान तीन में अतिरिक्त नेवी नेविगेशनल एवं मार्गदर्शन उपकरण भी मौजूद हैं इसमें। और आप देखिए इसमें लेजर डॉपलर वेलोसीमीटर नामक एक उपकरण शामिल है जो लैंडर की गति का माप करने के लिए चंद्रमा की सतह पर लेजर बीम उत्सर्जित छोड़ेगा छोड़ेगा करेगा।
और इसमें प्रक्षेपण और समय रेखा की बात करें तो आप देखेंगे कि क्या देखेंगे कि चंद्रयान तीन को लॉन्च करने के लिए L V M three M four launcher का सफलतापूर्वक उपयोग किया गया है, ये जरूर याद रखिएगा। L M L V M three के उड़ान भरने के लगभग सोलह मिनट बाद अंतरिक्ष यान रॉकेट से अलग हो गया। यह एक अंडाकार पार्किंग कक्षा में प्रवेश कर गया। चंद्रयान तीन की यात्रा में लगभग बयालीस दिन लगने का अनुमान है और तेईस अगस्त दो हज़ार तेईस को इसकी चंद्रमा पर लैंडिंग निर्धारित है। और लैंडर और रोवर का मिशन लाइफ एक चंद्र दिवस पृथ्वी के लगभग चौदह दिन का होगा, क्योंकि वे सौर ऊर्जा पर कार्य करते हैं। चंद्रयान तीन की लैंडिंग साइट चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के समीप है, ये भी तय की गई है इसमें, ये आप लोग देख लीजिए। Take off from Sriharikota, circle lunar orbit आप लोग देख रहे हैं। ये आप देखिए हाइट बता रहा है तैंतालीस दशमलव पाँच मीटर, लैपटॉप मास चार, ये आप देखिए छह सौ बयालीस ton. Lander module and rover propulsion module है आप लोगों को दिखाई दे रहा है। ये इसका मास अगर आप देखें तो सत्रह सौ उनचास दशमलव छियासी किलोग्राम है, इंक्लूडर रोवर। एक लूनर डे चौदह अर्थ डे के बराबर एक तरह से। दक्षिणी ध्रुव के समीप चंद्रमा की लैंडिंग का महत्व क्या है? तो ऐतिहासिक रूप से चंद्रमा के लिए अंतरिक्ष यान मिशनों ने मुख्य रूप से भूमध्य रेखीय क्षेत्र को उसके अनुकूल भूखंड और परिचालन स्थितियों के कारण लक्षित किया है। हालांकि चंद्रमा की दक्षिणी ध्रुव भूमध्य रेखीय क्षेत्र की तुलना में काफी अलग और अधिक चुनौतीपूर्ण भूभाग है। कुछ ध्रुवीय क्षेत्रों में सूर्य का विकास दुर्लभ है, जिसका परिणाम स्वरूप जिसके परिणाम स्वरूप उन क्षेत्रों में हमेशा अंधेरा रहता है जहां तापमान माइनस दो सौ तीस डिग्री सेल्सियस तक पहुंच सकता है। सूर्य के प्रकाश की कमी के साथ अत्यधिक ठंडा ठंड उपकरणों के संचालन स्थिरता के लिए कठिनाइयां उत्पन्न करती है। और चंद्रमा का दक्षिणी ध्रुव अत्यधिक विपरीत स्थितियां प्रदान करता है जो मनुष्यों के लिए चुनौतियां उत्पन्न करता है, लेकिन यह उन्हें प्रारंभिक सौर मंडल के बारे में बहुमूल्य जानकारी का संभावित भंडार बनाता है। इस क्षेत्र का पता लगाना महत्वपूर्ण है जो भविष्य में गहरे अंतरिक्ष अन्वेषण को प्रभावित कर सकता है। और आप देखेंगे भारत के अन्य चंद्रयान मिशन, जैसे चंद्रयान एक भी आप देखते हैं दो हज़ार आठ में छोड़ा गया था। भारत का चंद्र अन्वेषण मिशन दो हज़ार आठ में चंद्रयान एक के साथ शुरू हुआ था, जिसका उद्देश्य चंद्रमा का त्रिआयामी एटलस निर्मित करना और खनिज मानचित्रण करना था। प्रक्षेपण यान था कौन सा? P S L V C ग्यारह, इसे याद रखिएगा। चंद्रयान एक ने चंद्रमा की सतह पर पानी और हाइड्रोक्सिल का पता लगाने सहित महत्वपूर्ण खोजें की थी। फिर आप देखते हैं कि चंद्रयान टू आंशिक सफलता और खोज, तो चंद्रयान टू आप देखते हैं छोड़ा गया था। चंद्रयान दो में एक ऑर्बिटर, लैंडर, रोवर शामिल थे और जिसका लक्ष्य चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव की खोज करना था। प्रक्षेपण यान था G S L V M K three M one. यदि लैंडर और रोवर चंद्रमा की सतह पर दुर्घटनाग्रस्त हो गए, ऑर्बिटर ने सफलतापूर्वक डेटा एकत्रित किया और सभी अक्षांशों पर पानी के प्रमाण भी पाए थे इसमें।
चंद्रयान दो आप देखेंगे दो हज़ार उन्नीस में छोड़ा गया था, ये भी आप लोग याद रखिएगा। चंद्रमा मिशन के प्रकार अगर आप लोग देखें तो फ्लाईवीज, इन मिशनों में चंद्रमा की कक्षा में प्रवेश किए बिना अंतरिक्ष यान का चंद्रमा के पास से गुजरना शामिल है और जिसमें दूर से अवलोकन की अनुमति मिलती है। और उदाहरण के लिए आप देखिए संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा पायनियर तीन और चार तथा सोवियत रूस द्वारा लूना तीन शामिल है। ऑर्बिटर, ये अंतरिक्ष यान चंद्रमा की सतह और वायुमंडल का लंबे समय तक अध्ययन करने के लिए चंद्र कक्षा में प्रवेश करते हैं। चंद्रयान एक हो गया और छियालीस अन्य मिशन में ऑर्बिटर का उपयोग किया गया है। प्रभाव मिशन, ऑर्बिटर मिशन का विस्तार प्रभाव मिशन में उपकरण को चंद्रमा की सतह पर अनियंत्रित लैंडिंग करवाना, नष्ट होने से पहले मूल्यवान डेटा प्रदान करना करवाना शामिल था। चंद्रयान एक के चंद्रमा प्रभाव जांच ने इस दृष्टिकोण का पालन भी किया है। और लैंडर्स की बात करें तो आप देखेंगे कि इन मिशनों का लक्ष्य चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग करना है, जिसमें करीब से अवलोकन किया जा सके। सोवियत रूस द्वारा उन्नीस सौ छियासठ में लूना नौ चंद्रमा पर पहली बार सफल लैंडिंग थी इसकी। रोवर्स, तो ये आप देखेंगे कि रोवर्स विशेष पेलोड हैं जो लैंडर्स से अलग हो जाते हैं और चंद्रमा की सतह पर स्वतंत्र रूप से गति करते हैं। ये बहुमूल्य डेटा एकत्रित करते हैं और स्थिर लैंडर्स की सीमाओं को पार कर जाते हैं। चंद्रयान दो के रोवर को विज्ञान नाम दिया गया था और चंद्रयान तीन के लिए भी यही नाम रखा गया है। मानव मिशन, इन मिशनों की में चंद्रमा की सतह पर अंतरिक्ष यात्रियों की लैंडिंग शामिल है और उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ बहत्तर के दौरान छह सफल लैंडिंग के साथ केवल नासा ने ही यह उपलब्धि हासिल की है। ये आप देखिए नासा अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी है, इसके बारे में भी एक सामान्य जानकारी आप लोगों को दे देता हूं। कहाँ की अंतरिक्ष एजेंसी है? अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी है। इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी उनतीस जुलाई उन्नीस सौ अंठावन में और इसका हेडक्वार्टर आप लोगों को कहाँ देखने को मिलेगा? वॉशिंगटन डी सी यू एस ए में आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। और दो हज़ार पच्चीस के लिए नियोजित नासा का आर्टेमिस तीन चंद्रमा पर मानव की वापसी को चिन्हित करेगा। ये दो आने वाले समय की बात हो रही है। तो इस तरह से आप देखिए चंद्रयान एक दो तीन के बारे में आप लोगों ने विस्तार से जानकारी ले ली है और मुझे लगता है इतनी जानकारी अपने पास हर हाल में रखिएगा, आप लोग नोट्स बना के रख लीजिए, इससे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, पक्का पूछे जाएंगे।